Good morning friends, daily motivation episode eight में आप सभी का स्वागत है। Stop taking things personally. Yes my dear friends, अपने आसपास के हालात और लोगों की कही हुई बातों को खुद पर लगाना, पर्सनली ले जाना बंद करें, क्योंकि कई बार हम दूसरों के बिहेवियर और उनकी कही हुई बातों को लेकर फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं और कितनी बार हम नेगेटिव एनर्जी क्रिएट कर लेते हैं अपने लिए और अपने आसपास, क्योंकि हमें किसी ने कुछ बुरा कह दिया और हम उससे बाहर नहीं निकल पाते। My dear friends, ये आपकी सेल्फ केयर और मेंटल पीस को खराब कर रहा है। Practice few things in daily life, but before that कुछ हालातों को जानते हैं जिससे आप अच्छी तरह वाकिफ हैं। जैसे मान लीजिए आप कोई जगह को ढूंढ रहे हैं और आप गाड़ी धीरे चला रहे हैं, पर दिल्ली में अक्सर बोला जाता है, जैसे जब आप गाड़ी धीरे चलाते हैं तो जो आपके पीछे की गाड़ी होती है वो हमेशा जल्दबाजी में होती है और वो पीछे वाला हॉर्न पे हॉर्न बजाई जा रहा है। आपकी इस समय क्या रिएक्शन होगी, आप कैसा महसूस करेंगे, इस बात को समझते हैं, जानते हैं आगे। अब अगली सिचुएशन होगी कि आपने एक मीटिंग बुलाई है, आपकी टीम बैठी हुई है और आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं। आपने प्रेजेंटेशन पे बहुत अच्छे से काम किया है, बहुत मेहनत करी है, पर आप देखते हैं सामने एक मैडम बैठी हैं जो अपने व्हाट्सएप पे गुम हैं और मीटिंग को सुनने की जगह व्हाट्सएप कर रही हैं, अपने मोबाइल से खेल रही हैं। तो आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी? इसके साथ साथ एक सिचुएशन को और समझते हैं कि आपने अपने बेस्ट फ्रेंड को इनवाइट किया और उस फ्रेंड ने आपको साफ सीधे मुंह से मना कर दिया कि आज तो बहुत बिजी है, पर शाम को आप उसकी इंस्टाग्राम पर या फेसबुक पर फोटो देखते हैं और वो घूम रहा था। आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी? आपने अपने लव्ड वन को, चाहे हस्बैंड हो, वाइफ हो, आपका भाई हो, आपकी बहन हो, उसको अपनी बात बता रहे हैं और वो आपका बात को ना सुनकर इधर उधर चले जाता है, या आपने किसी को फ़ोन किया और वो आपका फ़ोन पिक नहीं करता और घंटों के बाद भी कॉल बैक नहीं करता, तो आपका इमीडिएट थॉट क्या होगा? My dear friends, इस बात को अगर हम डिटेल में एनालिसिस करें और जानें तो ये हालात हम सबके आसपास होते हैं और हमारी जो फर्स्ट रिएक्शन होती है इन सब में वो होती है गुस्सा, निगलेक्ट की फीलिंग कि उसने ऐसा मेरे साथ क्यों किया, हर्ट, हमें दुख होता है, फ्रस्ट्रेट फील करते हैं और इससे हम क्या होता है, हम अपने आप को नेगेटिव कर लेते हैं और फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं, जिससे हमारा मेंटल पीस बिगड़ जाता है। My dear friends, अब जानते हैं, समझते हैं कि हमें क्या फॉलो करें, ये सारा ड्रामा ना हो। ये सिचुएशंस हर बार होती रहेंगी, कोई ना कोई किसी ना किसी के माध्यम से, पर हम किसी तरह अपने को पॉजिटिव रखें। तो जानिए, सबसे पहले आप सेंटर ऑफ यूनिवर्स नहीं है, यानी आप इस यूनिवर्स को कंट्रोल नहीं करते सब चीजों को। तो सिर्फ आप करने वाले हैं, आप कंट्रोलर हैं, ऐसा सोचना बंद कर दें। सबसे पहला कि आप हर चीज को कंट्रोल नहीं कर सकते, सबसे पहली बात ये आपको समझनी है, मुझे जाननी है, सबको जाननी है कि आप हर चीज को कंट्रोल नहीं कर सकते और सभी चीजें आपके हिसाब से चलें, ऐसा हंड्रेड परसेंट नहीं होगा। दूसरी बात, आप नहीं जानते कि दूसरे के ऊपर क्या चल रहा है, क्या बीत रहा है, उसकी संघर्ष, उसकी नजरिया आप नहीं जानते, तो इसलिए अपनी जजमेंट पास करें ना करें, ज्यादा बेहतर रहेगा। और सिर्फ सिर्फ मूव ऑन कर जाएं और आगे बढ़ें, उस सिचुएशन से बाहर निकलें, जिंदगी उसके बाद भी है। My dear friend, जो आज की ये पूरी आपको एक्सरसाइज बताने का मतलब ये है कि इन सिचुएशंस के ऊपर नेगेटिव नहीं होना और हमें हमें अपने आप को पॉजिटिव रखना है, अपने गोल्स के प्रति फोकस रखना है। ये जो कंटेंट आज आपके साथ लाए हैं, ये फ्रेडरिक इमिवो हैं, जो बहुत एक्सपीरियंस्ड कोच हैं और उन्होंने बहुत सारी बातें बताई हैं, गाइड करते हैं लोगों को आगे अच्छा बनने के लिए, उनसे प्रेरित हैं। इन बातों को एक रिमाइंडर की तरह सेव करें, आप बेहतर बनेंगे, शेयर करेंगे, लोगों की ज़िंदगी में बदलाव लाएंगे। उम्मीद करते हैं आज की पॉडकास्ट आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो अपने कमेंट्स और फीडबैक जरूर दीजिएगा और लाइफ में आगे बढ़ते रहिएगा। Thank you so much, wish you wealth.